Hey guys, welcome back to NLP playlist. This is Abhishek और आज हम डिस्कस करेंगे पंक्चुएशन। ठीक, जब भी हम N L P पे बात करते हैं, जब भी हमारे पास एक टेक्स्ट बॉडी होता है, एक बड़ा सा टेक्स्ट कॉर्पस होता है, ठीक, तो हम क्या करते हैं वहाँ पे जो भी पंक्चुएशंस होते हैं उनको ड्रॉप करते हैं। रीज़न क्या होता है पंक्चुएशन को ड्रॉप करने, जैसे हैशटैग, डॉलर, ये सारी साइंस उतने इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, बट हाँ कभी-कभी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो वो डिपेंड करता है हमारे प्रॉब्लम पे। जैसे डॉलर साइन और ये सारी चीज़ें इम्पॉर्टेंट हो सकती हैं, ठीक। तो आज हम बात करेंगे कि हम पंक्चुएशन को कैसे रिमूव कर सकते हैं। ठीक, पंक्चुएशन को रिमूव करने के हमारे पास दो तरीके होते हैं। एक तो हम रेगुलर एक्सप्रेशन यूज़ करें, ठीक, दूसरा होता है कि हम मैच करें। मैच का मतलब होता है हम यूज करें if not in condition. ठीक, तो हम सारी चीज़ डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले कि मैंने एक एग्जाम्पल लिया है यहाँ पे। एग्जाम्पल क्या है कि मैंने एक लिस्ट बनाई है। लिस्ट में मैंने दो सेंटेंस रखा है और दोनों सेंटेंस में मैंने पंक्चुएशन ऑलरेडी भर भर के डाल दिया है। ठीक, पंक्चुएशन को निकालना है तो मैंने पंक्चुएशन डाल दिया। ठीक, तो फिर मैंने क्या किया कि उस लिस्ट को मैंने सीरीज़ में कन्वर्ट किया। ठीक, सीरीज़ में कन्वर्ट करने का रीज़न क्या है? सीरीज़ में मैंने इसलिए कन्वर्ट किया क्योंकि जब भी हम, हम N L P पे काम करेंगे, हमारे पास जो भी बॉडी होगी या तो वो सीरीज़ होगी या तो वो डेटा फ्रेम होगी या तो वो लिस्ट हो सकती है। ठीक, तो आ, लिस्ट में हम इटरेशन कर सकते हैं, सीरीज़ में भी हम इटरेशन कर सकते हैं, डेटा फ्रेम में भी कर सकते हैं। तो मैंने सीरीज़ इसीलिए लिया ताकि हम उस पर अप्लाई और ये सारी मेथड को हम यूज़ कर सकें, जैसे कि हम एक प्रोजेक्ट में करते हैं। ठीक, तो यहाँ पे मैंने क्या किया कि यहाँ पे अब इस सेल पे अगर आप देखो, मैंने यहाँ पे रेगुलर एक्सप्रेशन को इंपोर्ट किया, इंपोर्ट आर ई। हाँ, अब यहाँ पे हम रेगुलर एक्सप्रेशन को यूज़ करेंगे पंक्चुएशन को फ़िल्टर आउट करने के लिए। अगर आपको रेगुलर एक्सप्रेशन नहीं आता है, रेगुलर एक्सप्रेशन का आपको कोई भी आइडिया नहीं है, तो मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर रखी है, आप उसको जाके चेकआउट कर सकते हो। या फिर अगर आप टाइम सेव करना चाहते हो तो यहाँ पे मैं हाँ, एक लिंक है W three schools dot com, यहाँ वहाँ पे आपको सर्च करना है पाइथन रेजेक्स, तो वहाँ पे आप जाके पढ़ सकते हो सारी चीज़ें। ठीक, तो अभी के लिए मैं आ, ऐसा मान के चलता हूँ कि हमने रेजेक्स कंप्लीट कर ली। ठीक, तो फिर मैं यहाँ पे भी आपको बताते चलूँगा कि मैं कैसे क्या यूज़ करता हूँ। ठीक, तो सबसे पहले हमने क्या किया कि इंपोर्ट आर ई किया। फिर मैंने क्या किया कि यहाँ पे आप देखो मे, मेरे पास सैम्पल टेक्स्ट एक सीरीज़ ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ पे मैं एक sample text dot apply method use करूँगा। अप्लाई मेथड क्या काम करता है मैं आपको बताता हूँ। अप्लाई मेथड के अंदर सपोज मैंने एक फंक्शन डाला, ठीक, फंक्शन, ठीक, तो अप्लाई मेथड क्या करेगा, ये फंक्शन हाँ, अप्लाई मेथड क्या काम करेगा, मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया कि अप्लाई मेथड क्या करेगा कि ये सीरीज़ या डेटा फ्रेम या फिर कुछ भी हो, ठीक, तो अप्लाई मेथड क्या करेगा कि ये वन बाय वन रोज़ को इस फंक्शन में पास करेगा, ठीक। अगर मान लो सैम्पल टेक्स्ट ये हमारे पास एक सीरीज़ है, तो यहाँ पे इस फंक्शन में जो भी पैरामीटर होगा ये फर्स्ट टाइम ये इसको पास करेगा एंड then ये वाला सेंटेंस इसको यहाँ पे पास करेगा, ठीक। अगर मान लो कि हम लैम्डा फंक्शन यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे, तो जो लैम्डा एक्स है, ठीक, वो एक्स पहले केस में ये सेंटेंस होगा, फिर दूसरे केस में ये वाला सेंटेंस वो एक्स होगा, ठीक। तो इसलिए हम अप्लाई मेथड यूज़ करते हैं, ठीक। आई होप क्लियर हो गया होगा, ठीक। तो यहाँ पे हम पहले केस में हम क्या करते हैं कि हम पंक्चुएशन को रिमूव करेंगे लैम्डा फंक्शन को यूज़ करके। तो हम लिखेंगे क्या, लैम्डा एक्स, ठीक। यहाँ पे x क्या है, ये x पहला ये वाला सेंटेंस है, ठीक, लैम्डा x यहाँ पे आ चुका है, ठीक। फिर हम क्या करेंगे, फिर हम आर ई डॉट सब्सटीट्यूट करेंगे। फिर यहाँ पे रेगुलर एक्सप्रेशन मैं लिखता हूँ। फिर यहाँ पे आ, मैं एक पैटर्न देता हूँ। पैटर्न ये सिंबल जो मैंने अभी लगाया है, ये सिंबल होता है नॉट के लिए यूज़ होता है। आप यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, यहाँ पे आप देखो रिटर्न मैच एक्सेप्ट, मतलब इसको अगर हमने लगाया तो ये एक्सेप्ट का काम करता है, मतलब इसको छोड़ करके, ठीक। तो यहाँ पे मैंने लगाया। फिर यहाँ पे बैक स्लैश डब्लू, बैक स्लैश डब्लू का मतलब होता है कि वो सारी चीज़ों को छोड़ करके, बैक स्लैश डब्लू का मतलब होता है वो सारी चीज़ों को ले करके जो सारे alphabets and zero to nine and underscore, ये तीन चीज़ों को ले करके। फिर यहाँ पे मैंने इसके आगे नॉट लगाया है, मतलब इन सारी चीज़ों को छोड़ करके, ठीक। और हम चाहते हैं कि हमारा जो हाँ स्पेस हो वो भी बचा रहे, मतलब जो हमारे पास जो स्पेसेस होंगे, तो बैक बैक स्लैश एस का मतलब होता है स्पेसेस। फिर हम इसको रिप्लेस किसी से भी कर सकते हैं, मतलब हमारे वर्ड्स कैरेक्टर को छोड़ करके, वर्ड्स कैरेक्टर मतलब ए टू जेड, मतलब सारे अल्फ़ाबेट्स और ज़ीरो टू नाइन और अंडरस्कोर, इन सारी चीज़ों को छोड़ करके अगर मान लो मैं यहाँ पे स्पेस या फिर कुछ भी देता हूँ, तो इन सारी चीज़ों को छोड़ करके जो भी होगा वो एस जे के से रिप्लेस हो जाएगा, ठीक। बट हम चाहते हैं कि ये चीज़ें हट जाएं, तो हम यहाँ पे कुछ भी पास नहीं करेंगे, इसको एकदम ब्लैंक रखेंगे, ठीक। फिर हम चेंज किस में करना चाहते हैं, फिर हम चेंज करना चाहते हैं एक्स में, तो यहाँ पे हमें एक्स पास करना पड़ेगा। फिर अगर मैं रन करूँ तो आप देख सकते हो सारी चीज़ें पंक्चुएशन, सारी पंक्चुएशन चली गई हैं। बट हाँ, यहाँ पे हम चाहते हैं कि सारी चीज़ें लोअर केस में हो जाएं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे पैरेंथेसिस लगा के आ, यहाँ पे मैं, मैं पैरेंथेसिस लगाऊंगा, फिर यहाँ पे डॉट लोअर, ठीक, ये चीज़ें करेंगे तो सारी चीज़ें लोअर में हो जाएंगी। दूसरा तरीका क्या है कि हम स्ट्रिंग पंक्चुएशन यूज़ करें। कैसे, मैं बताता हूँ। देखो, स्ट्रिंग डॉट पंक्चुएशन, पंक्चुएशन, आप देखोगे कि ये सारे पंक्चुएशंस हैं, ठीक। तो हम क्या चाहते हैं कि आ, अगर मान लो कोई भी हमारे पास कोई भी सेंटेंस है, मैं मैं एक फंक्शन बनाता हूँ रिमूव पंक्चुएशन, उसमें हम कोई सेंटेंस पास करेंगे, ठीक। तो ये सेंटेंस जो भी हमारे पास सेंटेंस होगा, हम क्या करेंगे, उसके सारे के सारे कैरेक्टर्स को अलग-अलग करेंगे, फिर मैच करेंगे कि क्या कोई इस स्ट्रिंग डॉट पंक्चुएशन में है कि नहीं है। अगर नहीं है तो हम उसको छोड़ देंगे, अगर नहीं, अगर नहीं है तो हम उसको ले लेंगे। अगर स्ट्रिंग डॉट पंक्चुएशन से अगर मैच कर रहा है तो उसको छोड़ देंगे। छोड़ने के बाद हमने क्या किया कि सी एस लोअर केस में करने के बाद उसको सारे के सारे को ज्वाइन कर लिया एक सेंटेंस, वापस से एक सेंटेंस बनाने के लिए, ठीक। मैंने इसको इतना किया। फिर इसको अगर मैं रन करूं तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से, ठीक। तो ये होता है कि हम पंक्चुएशंस को कैसे रिमूव करते हैं, और आगे हम देखेंगे आ, और भी सारी प्रोसेस टेक्स्ट प्रोसेसिंग पे। And thanks for watching this video. अगर आ, आपको वीडियो अच्छी लगे तो please subscribe to our channel, and if you are learning, if you have any kind of uh, suggestion for me, you can drop those things on comments, and uh, every uh, suggestion would be really appreciated. And if you really have any question, please feel free to drop those in comments box. Thank you.